हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का RealQuickAnalysis channel पर। तो चलिए अब जल्दी से चर्चा करते हैं हम अपने आज के रोचक एनालिसिस की। हमारी इस वीडियो के स्पॉन्सर हैं सचिन जी। हमें सपोर्ट करने के लिए आपको बहुत धन्यवाद। जैसा कि हम सभी ने लगातार देखा है कि लद्दाख विवाद को ख़त्म करने के लिए भारत और चीन के बीच कई चरणों की बातचीत बेनतीजा रही है। चीन को हर मीटिंग में हमने नया ही राग अलापते पाया है। यही देखने को मिला हाल में जब चीन ने कहा कि एलएसी पर तनाव खत्म करने के पहले भारत ने जिन टैंक और तोपों को डिप्लॉय किया है उन्हें पहले पीछे ले जाया जाना चाहिए। पता नहीं चीन शायद तो भारत को बेवकूफ़ समझता है। मतलब भारत और चीन पहले अपने फॉरवर्ड डिप्लॉयमेंट को पीछे हटा लें ताकि मौका पड़ने पर चीन भारत से पहले अपने टैंक और तोपों को वापस डिप्लॉय करके भारत पर जबरदस्त हमला बोल सके। वैसे भी हम सभी को पता है कि भारत की तुलना में चीन ने अपनी साइड में इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा बना रखा है, इसलिए अब धीरे-धीरे साफ होने लगा है कि इस बार सर्दी के दौरान भारतीय सेना को बड़ी संख्या में लद्दाख की पहाड़ियों पर तैनात रहना होगा। इस बात की संभावना भी बढ़ती जा रही है कि शायद तो चीन तीन नवंबर का इंतजार कर रहा है और यदि ट्रंप साहब चुनाव हारते हैं तो हो सकता है कि भारत पर जीत के लिए चीन हमला बोल दे। हमारे कहने का मतलब डर फैलाना बिल्कुल भी नहीं है। हम सिर्फ यह कह रहे हैं कि आगे आने वाले सर्दियों के मौसम में क्या होने वाला है, इस बारे में हमें बुरी से बुरी हालत के लिए भी तैयार रहना होगा। हमारे लिए गर्व की बात यह है कि इंडियन आर्म्ड फोर्सेस भी हर संकट से निपटने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। इस बैकग्राउंड में हम सभी को अच्छे से पता है कि 1962 की लड़ाई में भारत की करारी हार का एक प्रमुख कारण यह था कि भारतीय सैनिकों के पास हड्डी गलाने वाली सर्दियों में पहनने के लिए गर्म कपड़े तक नहीं थे। लेकिन इस बार संकट को भांपते हुए भारत ने अमेरिका से बड़ी मात्रा में सर्दी के मौसम में ऊंचाई वाले इलाकों में लड़ने के लिए वॉरफेयर किट्स अर्जेंट बेसिस पर खरीद ली हैं। और भी अच्छी बात यह है कि वर्ष 2016 के लॉजिस्टिक एग्रीमेंट के अंतर्गत यह खरीद की गई है और आगे के इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट और समन्वय को बढ़ाने के लिए Indian deputy army chief America की यात्रा पर भी गए हुए हैं। अब आप पूछ सकते हैं इसमें कौन सी बड़ी बात हो गई। इतिहास गवाह है कि हर युद्ध में जब भारत को इमरजेंसी में किसी आइटम की जरूरत पड़ी तो हमने जिस देश से भी उन आइटम्स को खरीदा हमसे अनाप शनाप कीमतें वसूली गईं। हमारा आम अनुभव भी बताता है कि यदि हमें ज़रूरत पड़े और यदि सामने वाले को हमारी इमरजेंसी का पता है तो वह हमें अर्जेंट आइटम बहुत ऊंचे दाम पर बेचने की कोशिश करता है। बेहद सरल शब्दों में मजबूरी का लाभ उठाने की फिराक में हर कोई बैठा हुआ है।
लेकिन इस बार भारत ने संकट की तैयारी पहले से कर ली है। ऊंचाई वाले इलाकों में भारतीय सैनिकों को हथियार के साथ साथ लॉजिस्टिक सपोर्ट चाहिए और यही काम आ रहा है 2016 का अमेरिका के साथ पहला फाउंडेशनल एग्रीमेंट, जिसके तहत सिस्टम बना हुआ है, केवल उसे काम में अब लिया जा रहा है। चूंकि इस सिस्टम का विकास शांति काल में किया गया था, इसलिए संकट के काल में अमेरिका भारत की मजबूरी का लाभ नहीं उठा सकता है। हाँ, यह बात सही है कि आज अमेरिका भारत के काम आ रहा है तो कल हमें भी अमेरिका के काम आना होगा। हम सभी ने देखा है, इसी एग्रीमेंट का कमाल है कि दूर सुदूर अरब सागर में अमेरिका भारत के जंगी जहाज़ों को तेल उपलब्ध कराता है, तो अंडमान निकोबार में भारत अमेरिका के मैरीटाइम एयरक्राफ्ट को ऑयल और सर्विस मुहैया करवाता है। सिंपल शब्दों में इस एग्रीमेंट से भारत और अमेरिका एक और एक ग्यारह हो गए हैं। शायद यही कारण है कि जब इस एग्रीमेंट को फाइनलाइज किया गया था तो भारत में बैठे लेफ्ट लिबरल नेताओं और विद्वानों ने अपनी छाती खूब पीटी थी। जिसको रोना है वह रोता धोता रहे। हमें तो यह देखकर अच्छा लगता है कि कम से कम इस बार भारतीय सैनिकों को सर्दियों में बिना गर्म कपड़ों के लड़ने के लिए मजबूर नहीं होना पड़ेगा।
सो फ्रेंड्स, आई होप आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए और अब आप हमारे चैनल की मेंबरशिप भी ले सकते हैं। अंत में दोस्तों, हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद।